Good morning students, आज मैं आप लोग को page number 40, नुश्वार अंग की मात्रा, अंग की मात्रा कैसे होता है? उपर एक बिंदी होता है, उसको मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप भी घर में वैसी पढ़िएगा यहाँ पर लिखा है, समें अंग की विंदी लगा, तो क्या होगा? संख, संख, घंटा, पंक, बंदर, मंदिर, कंगन, इसको आप भी ऐसी पढ़िएगा, फिर क्या है? देखिए, पढ़िए और समझिए, इस पिच्चर इस चित्र को आपको देखना है, उसको पढ़ना है और आपको समझना है, यहाँ पर क्या लिखा है? कंगन, कमें अंग की विंदी दिया है, कंगन, कंगन, और यहाँ पर कंगन का चित्र दिया हुआ है, यह मंदिर का घंटा है, यहाँ पर घंटा लिखा है, घंटा, आप इसको जानते होंगे, यह संख का चित्र है, देखिए, य कुण सा सा होता है आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपका पिर सा में भी गल्ती नहीं होगा आपका पिर सांड नहीं होगा समय मंदिर ख रहे औरहा पर मंदिरखा है समय यह मंदिर की बीन्धिमन रहे चोठी मंतादीर iw Instracham पंक का चित्र है यहाँ पर लिखा है फिर इसको आप पैचानते होंगे यह काहे का चित्र है बंदर का और यहाँ पर बंदर लिखा है आप अंग की मात्रा लगा कर इसको पढ़ना सिखिया और लिख के प्रैक्टिस भी किजिएगा फिर क्या लिखा है जंगल में नाचा मोर, मंदीर में मच गया सोर, चंदन मंगल गय देखने, कितना सुन्दर है यह मोर, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा फिर लिखा है पढ़िए और समझे, आपको इसको पढ़ना है और समझना है जंग, तंग, दंग, भंग, संग, गंगा, चंगा, डंगा, पंगा, चंदा, गंदा, हंदा, बंदा, मंदा, जंडा, जंगल, दंगल, मंगल, चंदन, वंदन पलंग, मलंग, वसंत, तरंग, पसंद, कंचन, मंजन, इंजन, कंगन, चंचल आप भी इसको ऐसी पढ़िएगा फिर लिखा है घंटाघर, सतरंज, सतरंगी, बदरंग, मनुरंजन, चुकुंदर आप भी पेज नंबर फुट्टी को ऐसी पढ़िएगा और इसका जो बच्चा हुआ है कल पढ़ेंगे और उसका एक्सरसाइज करेंगे थैंक यू